यदि मैं आपसे कहूं कि एक समय पर यूएस की आर्थिक स्थिति इतनी खराब हो चुकी थी कि वहां के लोग पैसे की तंगी के चलते सुसाइड करने के लिए मजबूर हो गए थे। अमेरिका के 40% लोगों के पास ना तो खाने के लिए खाना था और ना ही पहनने के लिए कपड़े। यहां तक कि बड़े-बड़े लोग भी अपने घर गंवा चुके थे। वहीं बैंक और स्टॉक एक्सचेंज पूरी तरह से फेल हो चुके थे। लोग कई सालों तक सड़कों पर रहने के लिए मजबूर हो चुके थे और एक झटके में अमेरिका की इकोनॉमी इस तरह से बर्बाद हुई कि अमेरिका की आधे से ज्यादा जनसंख्या सड़कों के किनारे झोपड़ियां बनाकर रहने पर मजबूर हो गई थी। अब आप यही सोच रहे होंगे कि आखिर यूएस तो एक डेवलप कंट्री है और आज के समय वहां हर किसी की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नजर आ रही है, तो फिर आखिर उस दौर में ऐसा क्या हुआ था कि जिसने रातों रात अमेरिका की आधे से ज्यादा जनसंख्या को गरीब बना दिया और अराउंड 23,000 अमेरिकी नागरिकों को सुसाइड करने पर मजबूर कर दिया। तो दोस्तों, इस इवेंट का नाम था the great depression. यह बात साल 1929 से साल 1939 की है, जब यूएस को 10 सालों तक एक इकोनॉमिक डिप्रेशन से गुजरना पड़ा था, जिस वजह से काफी लोग सड़कों पर आ गए थे और उनके लिए ना रहने के लिए घर था और ना खाने के लिए पैसे। और यह वही लोग थे जो कुछ समय पहले ही बड़े-बड़े घरों में एक ऐशो आराम की जिंदगी जी रहे थे, एक अच्छी लाइफस्टाइल जी रहे थे। दरअसल उस समय यूएस के लोगों की आर्थिक स्थिति काफी अच्छी हुआ करती थी, जिसके कारण जब नई-नई टेक्नोलॉजी वाले प्रोडक्ट बाजारों में बड़ी-बड़ी कंपनियों द्वारा बेचे जाते थे, तब लोग उन्हें जल्दी ही खरीद लेते थे, जिसके कारण इन बड़ी-बड़ी कंपनियों ने भी अपना प्रोडक्शन काफी तेज कर दिया था। और क्योंकि उस समय न केवल मेल्स बल्कि फीमेल्स भी काम किया करती थी और दोनों ही सैलरी कमाया करते थे, इसीलिए बैंक्स भी उन्हें लोन्स देने पर पीछे नहीं हटते थे। और साथ ही उस समय प्रोडक्ट्स की डिमांड और भी ज्यादा बढ़ गई, जिसके कारण कंपनियों ने अपनी इंडस्ट्रीज में भी प्रोडक्शन काफी तेज कर ली और इसकी वजह से स्टॉक मार्केट में भी लोगों को काफी फायदा हो रहा था, क्योंकि कंपनियों के शेयर काफी ज्यादा बिक रहे थे और साथ ही लोगों को उससे काफी अच्छे रिटर्न्स भी मिल रहे थे। साल 1920 से साल 1928 तक यूएस की इकोनॉमिक ग्रोथ काफी तेजी से बढ़ती हुई देखने को मिली थी और इसीलिए उस समय को the roaring twenties भी कहा गया। और जैसे जैसे इन कंपनियों के प्रोडक्ट की सेल बढ़ती चली गई, वैसे वैसे इन कंपनियों की वैल्यूज भी काफी बढ़ती गई, जिसके कारण लोगों को भी इन कंपनियों पर अंधा विश्वास होने लगा और उन्होंने अपना पैसा इन कंपनियों के शेयर्स खरीदने में लगा दिया, यह सोचकर कि उन्हें इससे फायदा ही होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि जब किसी कंपनी की सेल्स बढ़ती है तब उस कंपनी को प्रॉफिट भी काफी ज्यादा होता है, जिसके कारण उस कंपनी की वैल्यूज भी बढ़ती है और लोगों का उस कंपनी में विश्वास भी बन जाता है। और इसीलिए उस समय लोगों ने बैंक्स से लोन तक ले लिए थे स्टॉक मार्केट में पैसे को इन्वेस्ट करने के लिए। लेकिन जल्द ही इन कंपनियों द्वारा किए जाने वाले प्रोडक्शन के कारण मार्केट में प्रोडक्ट इतने ज्यादा हो गए कि इनकी डिमांड काफी कम हो गई और इससे कंपनियों को लॉस होने लगा। लेकिन क्योंकि उस समय इन स्टॉक मार्केट पर किसी तरह का कोई कंट्रोल नहीं था, इसलिए इन कंपनियों ने इन्वेस्टमेंट के लिए अपने प्रॉफिट के गलत रिकॉर्ड सामने रखना शुरू कर दिया, जिसके कारण लोग अनजाने में फिर भी स्टॉक मार्केट में अपना पैसा लगातार इन्वेस्ट करते जा रहे थे। यहां तक कि लोगों को इन कंपनियों पर इतना अंधा विश्वास हो गया था कि वह ज्यादातर इन्वेस्टमेंट्स बैंक से लोन लेकर ही करने लगे थे ताकि उन्हें अच्छे रिटर्न्स मिले। लेकिन जैसे जैसे कंपनियों का लॉस बढ़ता गया, अब कंपनियों ने अपनी प्रोडक्शन बहुत ज्यादा कम कर दी, जिसके कारण उन कंपनियों के प्रोडक्ट्स ओवर वैल्यूड हो गए, यानी कि वह प्रोडक्ट अपने असल दाम से कई गुना ज्यादा महंगे बिकने लगे। और जब यह बात लोगों को समझ आने लगी तो लोगों ने इन कंपनियों से काफी तेजी से अपना पैसा बाहर निकालना शुरू कर दिया, जिसके कारण एक डोमिनो इफेक्ट देखने को मिला और कुछ ही हफ्तों में पूरा स्टॉक मार्केट पूरी तरह से क्रैश हो गया। लोगों की जिंदगी भर की इन्वेस्टमेंट खत्म हो गई और बैंकों के अरबों डॉलर कुछ ही समय में पूरी तरह से डूब गए और बैंकों के पास लोगों को देने के लिए पैसे नहीं बचे और एक एक करके अमेरिका के सभी बड़े बड़े बैंक भी फेल होने लगे। और यहीं से शुरुआत हुई थी the great economic depression की। अक्टूबर 24, 1929 में यह स्टॉक मार्केट इतना तेजी से गिरा कि ज्यादातर लोगों को उनके शेयर्स को बेचने तक का भी मौका नहीं मिला और उस दिन को ब्लैक थर्सडे के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन इससे भी ज्यादा बुरी तरह से नुकसान अक्टूबर 29, 1929 में हुआ था और वो दिन ब्लैक ट्यूसडे के नाम से मशहूर हो गया था। और आपको यह जानकर बहुत ही हैरानी होगी कि उस समय एक ही दिन में अमेरिकन स्टॉक मार्केट का लगभग 13 से 14 बिलियन डॉलर तक का नुकसान हो गया था। इसकी वजह से कंपनीज को काफी नुकसान हुआ और अब उन्हें इन्वेस्टमेंट मिलना भी बंद हो गया था और यहां तक कि काफी कंपनीज बंद भी पड़ गई थी, क्योंकि अब आर्थिक स्थिति कमजोर होने के कारण इन कंपनियों के प्रोडक्ट बिकना भी बंद हो गए थे और साथ ही इन कंपनियों के बंद पड़ जाने के कारण न जाने कितने लोग बेरोजगार हो गए थे। काफी लोगों को जॉब नहीं मिल रही थी और जो लोग पहले से ही जॉब कर रहे थे उन्हें अब सैलरी काफी कम मिल रही थी। और अमेरिका की ज्यादातर जनसंख्या तो ऐसी थी कि उनके पास खाने के लिए ना तो कपड़े थे और ना ही रहने के लिए कोई घर। लेकिन इसके साथ साथ लोगों को इतना नुकसान हुआ कि उन्हें सड़कों पर आना पड़ा। ऐसा इसलिए क्योंकि ज्यादातर लोगों ने इन्हीं कंपनियों पर अंधा विश्वास करके अपना सारा पैसा लोन द्वारा इन्वेस्ट किया था और उन्हें कोई भी मुनाफा नहीं हुआ और इसलिए वह अपना लोन भी नहीं भर पाए, जिस वजह से बैंकों ने उनके घरों पर कब्जा कर लिया और लोगों की आर्थिक स्थिति इस हद तक खराब हो गई कि उनके पास खाना खाने तक के पैसे नहीं बचे थे।
और जैसा कि हमने आपको शुरुआत में ही बताया था कि इस समय के हालात इतने बुरे हो गए थे कि हजारों लाखों अमेरिकी ने तो इन 10 सालों के अंतराल में सुसाइड करके अपनी जीवन लीला ही खत्म कर ली थी। इससे आप ही अंदाजा लगा लीजिए कि आखिर उस समय की स्थिति क्या रही होगी। और इस दौरान ना जाने कितने बैंक भी बंद पड़ गए। कुछ रिसर्च बताती हैं कि उस समय लगभग 8000 अमेरिकन बैंक्स बंद पड़ गए थे और इसीलिए इसे the great bank run भी कहा जाता है। यह अमेरिका के लिए काफी बुरा समय था और ऐसा लग रहा था मानो धीरे धीरे अमेरिका की ग्रोथ के सभी रास्ते बंद होते जा रहे हैं, क्योंकि उस समय एक भारी सूखा भी पड़ा था जिसके कारण अमेरिका को एग्रीकल्चर सेक्टर में भी काफी नुकसान उठाना पड़ा था। आप इसे एक तरह का डोमिनो इफेक्ट भी समझ लीजिए, जिसमें एक के बाद एक नुकसान होता ही जा रहा था। बिल्कुल वैसे ही जैसे आपने भी देखा होगा कि किस प्रकार ब्लॉक्स की एक चेन में जैसे ही पहला ब्लॉक गिरता है वह पीछे के सभी ब्लॉक्स को भी गिरा देता है। अब आपके मन में यह सवाल भी जरूर आ रहा होगा कि क्या उस समय यूएस की सरकार ने कुछ नहीं किया और क्यों अमेरिकी सरकार इस आर्थिक स्थिति को खराब होने से नहीं रोक सकी। तो दरअसल हुआ यह था कि उस समय यूएस के 31st president, जिनका नाम था हर्बर्ट हूवर, उन्होंने अपने देश की आर्थिक स्थिति को ठीक करने के लिए कुछ ऐसे फैसले लिए थे जिनसे अमेरिका की आर्थिक स्थिति को गिरने से रोका जा सके। लेकिन उनके यह फैसले गलत साबित हुए और इससे देश को और भी ज्यादा नुकसान हो गया। उस समय सरकार को यह पता था कि कई कंपनी अपने प्रोडक्ट को उनकी सही वैल्यू से कहीं ज्यादा महंगे दाम पर बेच रही थी, लेकिन हर्बर्ट हूवर ने इन कंपनियों पर किसी तरह की कोई कार्रवाई नहीं की, बल्कि इस तरह की कंपनियों को और भी ज्यादा सपोर्ट किया और उन्हें सरकार द्वारा कई मदद दी गई, जिसके चलते इस तरह की कंपनियां और भी तेजी से ग्रो होने लगी और सरकारों के विश्वास के चलते इन पर आम लोगों का भी विश्वास बढ़ने लगा। यह एक ऐसा समय था जब कंपनी बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट से एक काफी बड़ा बिजनेस खड़ा कर लेती थी, क्योंकि उन्हें गवर्नमेंट सपोर्ट मिलता था, जबकि इन कंपनियों का कोई भविष्य नहीं था। पर जब यह स्थिति बढ़ती चली गई तो एक समय ऐसा आया कि इन कंपनी के प्रोडक्ट्स की वैल्यू तो काफी ज्यादा थी, पर लोग इन पर इतना खर्च करने के लिए तैयार नहीं थे। आप यह कह सकते हैं कि इस समय यह कंपनियां अपने पीक पर थीं, जिसके बाद इनकी सप्लाई तो काफी ज्यादा थी पर डिमांड बहुत तेजी से गिरने लगी। और जब लोगों ने इनकी डिमांड को इस तरह से गिरता हुआ देखा तो उन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट को भी तेजी से निकालना शुरू कर दिया, जिससे रातों रात इन कंपनियों की वैल्यू पूरी तरह से खत्म हो गई, जिसके चलते लोगों का अरबों डॉलर का पैसा रातों रात ही डूब गया। यहाँ पर अमेरिकी सरकार ने दूसरी बड़ी गलती यह की कि अपनी गिरती अर्थव्यवस्था और फॉरेन रिजर्व को बचाने के लिए सरकार ने बाहर के देशों से होने वाले इंपोर्ट को काफी कम कर दिया, जिसके कारण अब अमेरिका में खाने पीने की चीजों की भी कमी आने लगी, क्योंकि सूखे के कारण उस समय अमेरिका में भी ज्यादा फसल नहीं हुई थी।
यह सब चीजें देखकर ऐसा लग रहा था मानो सरकार बिना किसी कारण के बेतुके फैसले ले रही हो, जिसके कारण लोगों के अंदर उस समय की अमेरिकी सरकार और प्रेसिडेंट हर्बर्ट हूवर के खिलाफ आक्रोश पैदा होने लगा, जिसके चलते कई बड़े दंगे भी हुए और सरकार के खिलाफ कई बड़े प्रदर्शन किए गए, जिसमें विपक्ष ने लोगों का साथ दिया। इसके बाद जब 1932 में दोबारा से चुनाव हुए तब यूएस में एक नए प्रेसिडेंट सिलेक्ट हुए, जिन्होंने काफी समझदारी के साथ अमेरिका की आर्थिक स्थिति को समझा और उसे ट्रैक पर लाने के लिए कई बड़े फैसले लिए। उनके लिए किए गए फैसलों से इस आर्थिक स्थिति में कुछ फर्क पड़ा और धीरे धीरे करके हालात ठीक होने लगे। यूएस के 32वें प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने 42 एजेंसीज बनाई, जिसके जरिए अमेरिकी लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराने में मदद की गई और साथ ही कुछ ऐसे इंश्योरेंस भी देना शुरू किए गए जिससे कि लोगों का पैसा यदि बैंक वापस ना कर पाए तो भी सरकार उन्हें उनका पैसा लौटा सके। और साथ ही स्टॉक मार्केट को भी कंट्रोल करने के लिए सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन को स्थापित किया गया और लोगों के अंदर बैंकों द्वारा स्टॉक मार्केट के डर को कम करने के लिए प्रेसिडेंट रूजवेल्ट ने अमेरिकी लोगों को कई बार संबोधित किया और उन्हें अपनी सरकार द्वारा मार्केट और बैंकों के लिए बनाए गए कड़े कानून के बारे में कई बार बताया। उनके काम का असर तो दिख रहा था, लेकिन अभी भी अमेरिका the great depression से बाहर नहीं निकला था और उसका अभी भी काफी ज्यादा असर था। धीरे धीरे करके आर्थिक स्थिति सुधरना शुरू तो हुई, लेकिन इसमें उतना भी फर्क नहीं पड़ा और वापस से आर्थिक स्थिति खराब होना शुरू हो गई। लेकिन यहाँ अमेरिका की डूबती अर्थव्यवस्था को अब अमेरिका की हथियार बनाने वाली कंपनियों ने सहारा देना शुरू कर दिया, क्योंकि अब दुनिया वर्ल्ड वार 2 में प्रवेश कर चुकी थी। पूरी दुनिया में भयंकर युद्ध शुरू हो गया था और बड़े बड़े देश एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे थे। ऐसे में देशों को काफी आधुनिक हथियारों की जरूरत थी और हथियारों के मामले में अमेरिका काफी ज्यादा उन्नत था, जिसके कारण अमेरिकी हथियार कंपनियों को बहुत ही तेजी से बड़े बड़े हथियारों के कॉन्ट्रैक्ट मिलना शुरू हो गए। यह समय 1939 का था और जैसे ही अमेरिकी हथियारों के इंपोर्ट शुरू हुए, वैसे ही अमेरिका में बहुत ही तेजी से फॉरेन रिजर्व आना शुरू हो गए और अर्थव्यवस्था काफी तेजी से ऊपर की ओर बढ़ने लगी। इसके साथ साथ दुनिया भर में डिफेंस गुड्स की काफी भारी मात्रा में प्रोडक्शन शुरू हो गई, जिससे मनी फ्लो भी काफी ज्यादा होने लगा और इसीलिए माना जाता है कि यह भी एक बड़ा कारण था the great depression को खत्म करने के लिए। वर्ल्ड वार 2 के समय अमेरिका एक लौता ऐसा देश था जो अपनी ग्रोथ रेट को बहुत तेजी से बढ़ा रहा था, जहां दुनिया भर की सुपर पावर जैसे यूएसएसआर और यूनाइटेड किंगडम पूरी तरह से तबाह होते जा रहे थे, वहीं अमेरिका एक नई सुपर पावर के रूप में उभर रहा था। यानी the great depression के दौरान अमेरिका ने जितने बुरे दिन देखे थे वह अब खत्म हो चुके थे और America world leader super power बनने की ओर अपना कदम रख चुका था।
और इस तरह अमेरिका में चले करीब 10 साल तक के the great depression period का अंत हुआ। और अंत ही नहीं बल्कि अमेरिका इसके बाद एक ऐसी सुपर पावर बना जिसका आज के समय में कोई दूसरा देश मुकाबला नहीं कर सकता। वैसे दोस्तों, आपको इस बारे में क्या लगता है और आपको अमेरिका के the great depression के बारे में जानकर कैसा लगा? आप अपना जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं।